आप सभी का HOME SCIENCE CLASSES में स्वागत है। तो HOME SCIENCE में अभी हम पढ़ रहे हैं न्यूट्रिशन असेसमेंट का ये तीसरा टॉपिक है क्लिनिकल एग्जामिनेशन। तो इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे कि ये क्या होता है, इसके मेथड्स कौन-कौन से होते हैं, उसके उसके बारे में और डिटेल से जानेंगे। तो चलिए करते हैं आज का वीडियो स्टार्ट। तो सबसे पहले हम जानेंगे क्लिनिकल एग्जामिनेशन होता क्या है, ये क्या होता है, ठीक है। तो क्लिनिकल मूल्यांकन उपकरण और विधियाँ रोग परिचय और उसके उपचार के लिए उपयोगी होती है। ये मूल्यांकन उपकरण और विधियाँ चिकित्सा जांच के संदर्भ में महत्वपूर्ण होती हैं और रोगी की स्थिति का मूल्यांकन करने में मदद करती है। तो ये जो असेसमेंट है इसमें क्या किया जाता है, इसमें देखकर कुछ टेस्ट करके पता किया जाता है कि जो रोगी है, जो रोगी है उसका क्या प्रॉब्लम है, उसको कौन सी बीमारियाँ हैं, कौन सी बीमारी किसकी कमी है, तो डायग्नोस कर किया जाता है क्लिनिकल असेसमेंट में, ठीक है। ये नहीं कि बस टेस्ट होता है, इसमें बहुत कुछ, इसमें जब मरीज आता है तो उसको उसकी हेयर देखकर, उसका स्किन देखकर, या उसको अगर विटामिन सी की कमी है तो उसके मसूड़े देखकर, और विटामिन ए की कमी है तो उसकी आँखें देखकर, तो पहले तो देखकर उसको देखा जाता है कि हाँ उसमें कौन-कौन से देखने को सिम्टम्स मिल रहे, मिल रहे हैं, ठीक है। तो अब बात करेंगे क्लिनिकल असेसमेंट मेथड्स की। तो कौन-कौन से मेथड्स होते हैं उसके बारे में जानेंगे एक एक करके, ठीक है। पिक्चर्स के साथ आपको और अच्छे से समझ में आएगा। जहाँ समझ में ना आए तो आप लोग प्लीज़ कमेंट करके पूछ लेना कि जो समझ में नहीं आ रहा है मैं उसको दोबारा समझा दूँगी। तो अब देखते हैं क्लिनिकल असेसमेंट मेथड्स कौन-कौन से होते हैं। जो पहला होता है वो होता है पेशेंट हिस्ट्री टेकिंग। तो देखिए जो पेशेंट है, जो रोगी है, उसका हिस्ट्री के बारे में पूछा जाता है, उसका मेडिकल हिस्ट्री, उसके सिम्टम्स, लाइफ स्टाइल कैसी है, पास्ट ट्रीटमेंट्स कौन सी चल रही है। तो देखिए उसकी हिस्ट्री, अगर उसको डायबिटीज़ है तो उससे पूछा जाएगा तो मैं मतलब डायबिटीज़ है या हार्ट डिसीज़ है या लाइफ स्टाइल कैसी है, खाने पीने में कैसे हो, वेज नॉन वेज या टाइम पे खाना खाते हो कि नहीं, उसकी पूरी डिटेल्स पूछी जाती है कि जिससे क्या होगा, जो डॉक्टर है या जो न्यूट्रिशन डाइटिशियन है तो उसको पता होगा कि जो पेशेंट है, जो रोगी है, उसकी हिस्ट्री कैसी है। अगर उसको डायबिटीज़ है तो कौन सी दवाइयाँ देनी चाहिए, कौन सी नहीं, हार्ट प्रॉब्लम है तो कौन सी देनी चाहिए, कौन सी नहीं। फिर सेकंड जो आता है फिजिकल एग्जामिनेशन, जिससे हम देखकर पता कर सकते हैं। जैसे जो फिजिकल साइंस होते हैं, सिम्टम्स होते हैं, ओरल हेल्थ कैसा है, जैसे आँखों में जो धब्बे होते हैं तो विटामिन ए की कमी है, पेलाग्रा में देख सकते हैं हाथ कैसे हो जाते हैं, हाथ पैर, जो विटामिन बी थ्री जिसे नियासिन कहते हैं उसकी कमी के कारण होता है, तो डॉक्टर ऐसे देख कर भी पता कर सकता है।
रिकेट्स होता है विटामिन डी के, उसके पैर अगर टेढ़े मेढ़े हैं तो वो पता कर लेगा देखकर हाँ इसके बॉडी में विटामिन डी की कमी है, तो उसको विटामिन डी की डेफिशिएंसी है तो उसकी मेडिसिन उसको देगा। फिर जो तीसरा टेस्ट होता है वो होता है लेबोरेटरी टेस्ट। तो आप इसमें क्या होता है, ब्लड, यूरिन, टिश्यू सैंपल्स लेकर उसका एग्ज़ाम टेस्ट किया जाता है कि ब्लड में किसी चीज़ की कमी तो नहीं है, या यूरिन में ज़्यादा ग्लूकोज तो नहीं निकल रहा, ग्लूकोज निकल रहा है तो शुगर हो जाएगा, डायबिटीज़ हो जाएगा, टिश्यू में क्या प्रॉब्लम है, ये सभी सैंपल लिया जाता है। यूरिन से क्या होता है, किडनी का भी टेस्ट होता है, ब्लड से तो हीमोग्लोबिन और विटामिन्स, मिनरल्स क्या क्या कमी है सभी कुछ पता चल जाता है टेस्ट से। तो इसमें इसमें इम्पोर्टेंट रोल थर्ड नंबर पे आता है, टेस्ट किया जाता है पूरा क्लिनिकल देखने के बाद, हाँ ये देख लिए, उसके बाद ये टेस्ट लिख दिया जाता है, डॉक्टर लिख देता है कि हाँ ये टेस्ट करा के आओ। फिर आता है इमेजिंग टेस्ट। तो इसमें आएगा आपका x ray, CT scan, MRI scan, ultrasound, PET scan, ये सभी स्कैन किया जाता है। एक्सरे में क्या होता है, आपका चेस्ट का पूरा एक्सरे लिया जाता है, एक इमेज होता है, एक चित्र होता है जिसको देखकर डॉक्टर देखता है कि हाँ वहाँ कोई कमी तो नहीं, एक्स मतलब चेस्ट में कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। सीटी स्कैन में पूरा बॉडी स्कैन होता है, एमआरआई में पूरा स्कैन करके इमेज आती है कंप्यूटर में, उसको देखता है डॉक्टर, तब डिसीजन लेता है कि कौन सी इसकी मेडिसिन चलानी है, कौन सी नहीं चलानी है। तो ये सारा प्रोसेस चलता है क्लिनिकल असेसमेंट मेथड में, ठीक है। तो ये बहुत लंबा प्रोसेस होता है, ये नहीं कि एक दो टेस्ट हो गया हो गया, नहीं, बहुत सारा टेस्ट होता है। तो इसके एडवांटेज की बात करें तो ये fast and easy to perform है, तो बहुत जल्दी जल्दी टेस्ट करके हम पता कर सकते हैं, ठीक है, कि इसको जो रोगी है उसको क्या क्या प्रॉब्लम है। हाँ, एक्सपेंसिव तो है क्योंकि सीटी स्कैन एमआरआई करने में बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होते हैं जो हर लोग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। फिर यह नॉन इन्वेसिव है, ठीक है। तो देखिए जो इसका एडवांटेज तो बहुत सारे हैं, जो लिमिटेशन है did not detect early access, तो मतलब जो जल्दी से डिटेक्ट हो नहीं पाता प्रॉब्लम, कई चीज़ बहुत सारे टेस्ट करने पड़ते हैं तभी डिटेक्ट होता, कई चीज़ ब्लड टेस्ट से नहीं होता, सीटी स्कैन कराना पड़ता है या एमआरआई कराना पड़ता है, अल्ट्रासाउंड कराना पड़ता है। तो बहुत सारे टेस्ट कराने के बाद ही कोई भी बीमारी का पता हो पाता है। तो अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें।